भाई और बहनों, हमें वर्तमान की स्थिति को बदलना भी है और भविश्के संकटों का अभी से समाधान भी तनासना है। इसलिए हमारी सरकार ने वाटर गवनन्स को अपनी नीतियां और निर्णव में प्राथिक्त अपर रखा है। बीते छे साल में इस दिशा में अनेक कदम उठाए गए हैं। प्रधान मंत्री क्रिसी सिंचाई योजना हो या हर खेत को पानी अभ्यान हो पर ड्रॉप मौर क्रॉप इसका अभ्यान हो या नमामी गंगे मिशन, जल जीवन मिशन या अटल भूजल योजना सभी पर तेजी से काम हो रहा है। साथियों इन प्रयासों के बीच ये भी चिंता का विशह है कि हमारे देश में बर्षा का अधिकाउं जल बरबाद हो जाता है। भारत बर्षा जल का जितना बहतर प्रबंदन करेगा उतना ही ग्राउन वोटर पर देश की निर्भरता कम होगी। और इसलिए कैच दरेइन जैसे अभ्यान चलाए जाने और सफल होने बहुत जरूरी है। इस बार जल शक्ती अभ्यान में विशेश ये भी है कि इसमें शहरी और ग्रामिन शेत्र दोनों को सामिल किया जा रहा है। मौनसून आने में अभी कुछ हफ्तों का समय है। इसलिए इसके लिए हमें अभी से पानी के और बचाने की तैयारी जोरों पर करनी है। हमारी तैयारिया में कमी नहीं रहनी चाहिए। मौनसून के आने से पहले ही टैंक्स की तालाबों की सभाई हो। मिट्टी निकालना हो तो वो काम हो जाए। पानी संग्रह के उनकी शमता बढ़ाना है। बरसा जल बहकर आने में उसके रास्ते में कहीं रुकावटे नहीं हो तो उसको हटाना है। इस तरह के तमाम कारियों के लिए हमें पूरी शक्ति लगानी है। और इसमें कोई बहुत बड़े एंजीनिरिंग की जरूत नहीं है। कोई बहुत बड़े बड़े एंजीनियर आकर के कांगज पर बहुत बड़ा डिजाइन बना दे उसके बाद वे कोई जरूत नहीं है। गाओं के लोगों के चीज़े मालूम है, वो बड़ी आसानी से कर लेंगे, कोई कराने वाला चीज़े बस, और इसमें टेकनोलोजी का जितना जाता से ज़्यादा इस्तमाल किया जाए, उतना ही बहतर होगा, मैं तो चाहूंगा, अब मन्रे गाका एक एक पैसा, एक एक पाई बारिस आने तक सरफ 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 इसी काम के लिए लगे, पानी से संबंदी जो भी तैयारिया करनी है, मन्रे गाका पैसा आप कहीं और नहीं जाना चाहिए, और मैं चाहूंगा, इस कैम्पेंग को सफल बनाने में, सभी देशवाचियों का सयोग आवशक है, आप सभी सभी डीम, डीसी, साथियों के भी बहुत बड़ी भूमी का है, मुझे बताया गया है कि आज इसके लिए विशेज ग्राम सभाय भी आयोजित की गई है, और जल शपत भी दिलाई जा रही है, ये जल शपत जन जन का संकल्प भी बनना चाहिए, जन जन का स्वभाव भी बन चाहिए, जल को लेकर जब हमारी प्रकृती बढ़ लेगी, तो प्रकृती भी हमारा साथ देगी, हमने बहुत बार सुना है, कि अगर सेना के लिए कहा जाता है, सेना के लिए कहा जाता है, कि शांती के समय, जो सेना जितना ज़्यादा पसीना भारती है, युद्ध के समय, खुन उतना कम बहता है, मुझे लगता है, ये नियम पानी को भी लागू पड़ता है, अगर हम पानी बारिश के पहले, अगर हम महनत करते हैं, योजना करते हैं, पानी बचाने का काम करते हैं, तो अकाल के कारण जो अर्बों खर्बों का नुक्सान होता है, और बाकी काम रुख जाते हैं, सामान ने मानवी को मुसिबत आती हैं, पश्वों को पलाइन करना पड़ता है, ये सब ये सब बच जाएगा, इसलिए जैसे यूद्ध में सांती के समय पसिना बहानाई मंत्र है, वैसे ही जीवन बचाने के लिए वर्षा के पहले जितनी जादा महनत करेंगे, उतना उपकारत होगा।